मुख्य मंत्री भुपेश भगेल के निदेश पर राजस्तान की कोटा में कोचिंग संस्थानों में 36 गड़ के अधियन चात्र चात्राओं को वापस लाने के लिए भेजी गई बसे कोटा पहुच चुकी है यहां आपको बता दे कि कोटा में चिकित्सकों और अधिकारियों की टीम द्वारा इन बच्चों की स्क्रीनिंग कर वापसी के लिए बसों में बिठाया जा रहा है चात्र चात्राओं ने महामारी के इस संकट में 36 गड़ घर वापसी के लिए मुख्य मंत्री भुपेश भगेल की पहल और इस व्यवस्था में शामिल पुलिस चिकित्सा परिवहन विभाग और प्रशासनी कदिकारियों के साथ साथ सभी बस चालक और परिचालकों का अभ चात्र चात्राओं ने कहा है कि उनकी घर वापसी के लिए 36 सरकार ने जो व्यवस्था की है वह सरहानी है इन चात्र चात्राओं ने बसों के पहुचने और चिकित्सा टीम और पूलिस के जवानों का 36 गड़िया सबले बढ़िया हर्ष ध्वनी पर स्वागत किया है मुख्यमंत्री भुपेश भगेल द्वारा 36 गड़ के बच्चों के घरवापसी के लिए की गई पहल से चात्र चात्राओं की मायूसी दूर हो गई है भयंकर महामारी के संकट में दूर परदेश में अपने राजे के अधिकारी करमचारियों को अपने बीच पाक छात्रों के चेहरों पर खुशी लोटाई है 36 गड़ के चात्र चात्राओं को लाने के लिए भेजी गई चिकित्सा टीम ने फिजिकल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए बच्चों की चिकित्से जाच गी यहाँ लेकनी है कि मुखे मंत्री भुपेश भगेल के निर्देश पर 24 अप्रैल की शाम राजधानी राइपूर से राजस्तान के कोटा में लोगडाउन के दुरान फसे चात्र चात्राओं को लाने के लिए कुस्तानवे बसों को रवाना किया गया है इन में से 95 बस चात्रों को लाने के लिए तो दो बसों में डॉक्टर और चिकित्सा दल के सदस्य गए है राजस्तान की कोटा से 36 गड़ पहुचने पर इट बच्चों को क्वारंटाइन पर रखा जाएगा उन्हें सीधे घर जाने की अनुमती नहीं होगी कोटा में अध्यन रते चात्र चात्राओं को वापस 36 गड़ लाने के लिए बस्तर संभाग के लिए 6 और सरगुजा संभाग के लिए 24 और रायपूर संभाग के लिए 16 दूर्ग संभाग के लिए 14 और बिलासपूर संभाग के लिए 28 बसों की व्यवस्ता की गई है सातिसगर से स्टेट है प्रनेगरवाल की रिपोर्ट राजगराना एंड जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट एंटर्प्राइज